हमारे साथ जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Patanjali IAS को और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मेरा नाम योगनिक बघेल है और मैं सिविल सर्विसेज परीक्षा 2017 में ऑल इंडिया रैंक 340 मैंने प्राप्त करी। उसके आधार पे मुझे भारतीय राजस्व सेवा यानी कि इंडियन रेवेन्यू सर्विसेज मिली है और रिसेंटली मैंने अपना फाउंडेशन कोर्स कंप्लीट किया था लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासनिक अकादमी में और उसके बाद फिर मैं अपनी फॉर्मल अकेडमी में मैंने ट्रेनिंग अपनी स्टार्ट करी। आज का जो हमारा सेशन है वो Current Affairs के ऊपर है और अराउंड 90-95 डेज़ अभी रह गए हैं। तो हम जो सेशन करेंगे उसके अंदर मैं आप लोगों को कुछ ट्रिक्स टेक्निक्स बताऊंगा, बताऊंगा Current Affairs कैसे कवर करना है, कहाँ कहाँ से कवर करना है। उसके बाद हम ये देखेंगे कि सवाल कैसे बनाए जा रहे हैं UPSC के पेपर में पिछले 2-3 सालों में और वो सवाल कैसे सॉल्व होंगे, तो प्रैक्टिकली हम वो करेंगे। तो उसके लिए अब जो प्रोसेस है वो ये है कि मैं पीडीएफ आपको प्रोजेक्टर के थ्रू दिखाऊंगा यहाँ पे और हम एक एक करके क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे उसके बेसिस पे, ठीक है। तो लाइट्स अब थोड़ी डिम हो जाएंगी और हमारा पूरा अटेंशन जो होगा वो पीडीएफ के ऊपर होगा, ठीक है। Let's start. सो सबसे पहले तो पिछले कुछ सालों में Current Affairs का वेटेज बढ़ चुका है। कितना बढ़ चुका है? 2016, 17 और 18, अगर 3 साल देखें उठा के तो ऑन एन एवरेज 20, 25, 26, 27 सवाल Current Affairs से उठ के आते हैं, ठीक है। अट्ठाईस, अट्ठारह वाला जो पेपर था उसके अंदर तो बहुत सारे सवाल आए थे, देखा है सबने पेपर 18 का, ठीक है। उसके अंदर बहुत सारे सवाल Current Affairs से ही थे, लेकिन अब यहाँ पे कैच है। कैच क्या है? Current Affairs से डायरेक्ट उठ के सवाल नहीं आ रहे हैं, ठीक है। पहली चीज देखो मैंने क्या लिखी है, पहली चीज लिखी है मैंने not all questions are asked directly from static या Current Affairs. स्टैटिक तो सबको पता ही है, अपने चार स्टेटस स्टैटिक हो गए, पॉलिटी, इकोनॉमी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, ठीक है। बाकी एनवायरनमेंट, डिफेंस, आईआर, सोशल, ये सारा Current Affairs होता है। लेकिन कुछ जो सवाल आ रहे हैं ना वो डायरेक्ट ऐसे है नहीं कि अगर आप कोई मैगजीन उठा के कर लें या आपने अपने स्टैटिक के नोट्स पढ़ लिए हैं तो भी निकल जाएंगे। तो ये क्वेश्चंस क्या होते हैं, इनकी नई कैटेगरी हुई है, इनकी नई कैटेगरी है एनबी। एनबी का मतलब क्या होता है? एनबी का मतलब होता है न्यूज़ बेस्ड, ठीक है। जो न्यूज़ है ना आपकी, उस, उसके आधार पे सवाल बनाए जा रहे हैं। तो वो जो सवाल होगा ना, वो आपकी नॉलेज को चेक करेगा फ्रॉम न्यूज़ एंड आपके कंसेप्ट कितने क्लियर है फ्रॉम स्टैटिक। कहने का मतलब ये है कि आपका स्टैटिक जो है वो प्लस जो Current Affairs है वो, उनमें से निकल के एक सवाल बनाया जाएगा जो होगा न्यूज़ बेस्ड सवाल। ठीक है, इस तरह के सवालों में दिक्कत हो रही है बच्चों को, सबको, मुझको खुद को भी दिक्कत होती है, हम यहीं फंस जाते हैं। ये जो सवाल होता है ये बेसिकली आपका Current Affairs नहीं है, ये जनरल अवेयरनेस है, इसे कहेंगे हम जनरल अवेयरनेस। अब इसमें यार कैच क्या रहता है? इसमें कैच ये होता है कि जनरल अवेयरनेस की कोई तो लिमिट ही नहीं है, ऐसे कुछ भी सवाल बनाया जा सकता है इसके अंदर। ठीक है, एग्जाम्पल्स दूंगा मैं जो भी कह रहा हूँ उन सबके, आपको क्लियरली दिखेगा, और फिर ये भी बताऊंगा सॉल्व भी कैसे कर रहे हैं। तो इसकी क्या लिमिट, कुछ लिमिट ही नहीं है इसकी, तो इसको फिर सॉल्व कैसे करेंगे, इसको प्रिपेयर कैसे करेंगे ऑन द फर्स्ट। तो इसको प्रिपेयर करने का तरीका ये है, एक हद तक तो हम अपना स्टैटिक और सीए यानी Current अफेयर ढंग से करके जा सकते हैं। उसके बाद कुछ टेक ट्रिक्स और टेक्निक्स हैं, उसके थ्रू आपको ये करने हैं। और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या बताई मैंने अभी तक, न्यूज़ बेस्ड सवाल है, how to tackle these, tackle कैसे करने हैं। और दूसरी चीज़ क्या लिखी है, नेसेसरी टू टैकल ऑल। इसका मतलब है कि सारे नहीं करने हमको, कुछ छोड़ने भी हैं। ठीक है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग इतनी हो जाएगी कि आप फिर कट ऑफ नहीं निकाल पाएंगे। तो ऐसे सवालों को भी आइडेंटिफाई करेंगे जिनका कोई पॉइंट नहीं है करने का। मैं आपको बताऊंगा वो भी कैसे आइडेंटिफाई करना है, एंड हो सके तो उसे छोड़ेंगे। ठीक है, एक चीज़ ध्यान रखेंगे, कितने अटेम्प्ट करने हैं आपकी जिम्मेदारी है, आपको डिसाइड करना है, आपका पेपर है, आपका तरीका है। ठीक है, सबका तरीका अपना अपना होता है कि कौन सा वो एक स्वीट स्पॉट होता है जहाँ पे एक्यूरेसी सबसे ज़्यादा होती है। ठीक है, I am no one to tell you कि कितने करके आओगे, I can only suggest you. मेरा जो मानना है, जो टेक्निक बताऊंगा वो तभी काम करेगी जब आप अराउंड नब्बे सवाल करके आएंगे। नब्बे से नीचे करेंगे तो you will not cross the this thing cut off, और उससे अगर ज़्यादा करके आएंगे तो देयर इज ए पॉसिबिलिटी कि नेगेटिव इतने ज़्यादा हो जाएंगे कि अल्टीमेटली आपके फिर नीचे आ जाएंगे number. There is no guarantee, I am sorry, guarantee इसमें है ही नहीं। देश का सबसे बड़ा एग्जाम इसीलिए नहीं है, है ना, इसी इसीलिए है क्योंकि गारंटी इसमें कोई नहीं है। बट ये होता है रिस्क आपको लेनी पड़ेगी। देखो दो चीज़ें हैं, या तो आप रिस्क नहीं लोगे या आप रिस्क लोगे। ठीक है, नहीं लोगे में गारंटी है कि आपका सिलेक्शन नहीं हो रहा है। ठीक है, रिस्क लोगे कोई गारंटी नहीं है, but there is a chance.
कि शायद सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो रिस्क तो आपको लेनी ही पड़ेगी, बिना रिस्क के आप नहीं कर सकते हैं। कोई कंफर्टेबल सोफे पे बैठ के जैसे वाला व्यक्ति अगर जाके सिविल सर्विस एग्जाम देने की कोशिश करेगा, प्रीलिम्स देगा, जब तक कि भयानक रूप से उसकी किस्मत बहुत अच्छी नहीं है तब तक उसका नहीं होगा, ठीक है। तो अब देखो सबसे पहले क्या है, मैंने जो ये स्लाइड बनाई है इसके अंदर मैंने तीन पार्ट में डिवाइड करी है। सबसे पहले है Current Affairs, ठीक है। उसके बाद जो पार्ट टू है वो है आपका न्यूज़ बेस्ड, उसको मैंने अच्छे से थोड़ा डिफाइन करने की कोशिश करी न्यूज़ बेस्ड है क्या। और तीसरी जो है वो है आपकी टेक्निक, जो मैं बताऊंगा आपको अभी। तो सबसे पहले हम टेक्निक से स्टार्ट करेंगे, पार्ट थ्री से स्टार्ट करेंगे, फिर हम आएंगे पार्ट वन पे, फिर हम जाएंगे पार्ट टू पे, ठीक है। या पार्ट वन पे पहले स्टार्ट करते हैं, उसको ख़त्म निपटाते हैं पहले। पार्ट वन आपका बस ये है कि Current Affairs जो है कहाँ कहाँ से पढ़ने हैं आपको, ठीक है। तो एक बार आप लोग खुद बताओ, एक बार हाथ अपने खड़े कर करके कि कहाँ कहाँ से पढ़ते हो, कहाँ से कवर करते हो Current Affairs, बताइए
एक तो अखबार पढ़ते हैं।
जी।
इसके अलावा रात में या
ठीक है, ठीक है,
विधानसभा टेलीविज़न पर
ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
देख लेता हूँ। और तो एक कोई मैगजीन जैसे अभी दृष्टि का मैगजीन पढ़ता हूँ।
हम्म हम्म ठीक है, परफेक्ट। और कोई ऐड करना चाहता है इसमें कुछ? हाँ, विजन, ठीक है, विजन। और कोई ऐड करना है कुछ? योजना और पीआईबी के नोट्स और इनसाइट्स, विजन एक ही बात है। और कुछ? ठीक है, बस यही है। मैंने भी यही लिखा है, कुछ नया नहीं लिख दिया है, आपको पता है ऑलरेडी। मैं समअप कर देता हूँ। सोर्सेस में सबसे पहले क्या आता है आपके क्लास नोट्स, ठीक है। क्लास नोट्स का मतलब ये कि अगर आप यहाँ पे आए हैं, आज से पढ़ना स्टार्ट करेंगे, आज ओरिएंटेशन है, कल से आपके प्रॉपर नोट्स मिलने स्टार्ट होंगे आपको, तो क्योंकि मेहनत कर रहे हो, यहाँ पे आके टाइम स्पेंड कर रहे हो, नहीं तो अपने रूम पे बैठ के पढ़ रहे होते हैं ना, तो उस चीज़ को प्लीज़ रिवाइज करके जाइएगा, वरना कोई पॉइंट नहीं होगा यहाँ आने का। पहली चीज़ हो गई क्लास के नोट्स। दूसरी चीज़ है मैगजीन। अब कौन सी मैगजीन पढ़नी है ये आपको डिसाइड करना है। सारी मैगजीन्स में वही सेम मटेरियल है, ठीक है। एक आध ऊपर नीचे होता है, वो आप टेस्ट वगैरह लगाओगे तो वहाँ कवर हो जाएगा, तो उस पर ज़्यादा सोचना नहीं है, ठीक है। तीसरा है योजना और कुरुक्षेत्र, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें नीचे लिखा है डेमो, मैं आपको बताऊंगा आगे क्यों ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। योजना कुरुक्षेत्र जो है, दिस इज एक सोर्स जो आपको तीनों स्टेजेस में इक्वली काम आएगा। ये ये मैगजीन नहीं काम आने वाली, जितनी प्रीलिम्स में काम आ जाएगी उसकी वैल्यू उतनी ही कम हो जाएगी मेंस में, और इंटरव्यू में घंटा कुछ काम नहीं आने वाली है, ठीक है। क्लास नोट्स आपको आएंगे काम, लेकिन योजना कुरुक्षेत्र, योजना कुरुक्षेत्र जो है यह आपको प्रीलिम्स में भी काम आएंगी, मेंस में भी काम आएंगी, इंटरव्यू में भी बहुत ज़्यादा काम आएगा। उसका रीज़न है, जो ऑथर्स होते हैं वो सारे काफ़ी अच्छे लेवल पे इस्टेब्लिश्ड राइटर्स हैं, साइंटिस्ट्स हैं, पैनलिस्ट्स हैं, ठीक है। तो वो लोग काफ़ी एक अपने पूरी उम्र का एक्सपीरियंस और अनुभव बटोर के जो आर्टिकल लिखते हैं उसको देते हैं। और ये लोग वो भी हैं जो फील्ड पे जाके काम करते हैं, तो इनकी बहुत सटीक भाषा में, छोटी भाषा में वही चीज़ लिखी होती है जो वाकई में सरकार की प्रायोरिटी भी है और जिसके ऊपर कार्यक्रम योजनाएं चल रही हैं फील्ड पे, ठीक है। तो उसमें से सवाल बनने के आसार ज़्यादा रहते हैं, भले प्रीलिम्स में ना बने, मेंस में से पक्का सवाल उसी में से ही आने हैं और इंटरव्यू में वहाँ जो चीज़ दे रखी है वही बोलोगे तो काम आएगी। देखिए योजनाएं जो हैं सरकार की 40 50 60 योजनाएं चल रही हैं, तरह तरह की योजनाएं, हर एक डिपार्टमेंट, हर मिनिस्ट्री की अपना योजनाएं चल रही हैं। लेकिन जैसे गांव में जो आप लोग जैसे ग्रामीण प्रवेश से होंगे वो समझते हैं कि गांव में अगर देख दिखने में कोई है तो वो पाँच छः योजनाएं हैं जिनका असर साथ में दिखता है। सबसे पहले स्वच्छ हो गई, स्वच्छ भारत हो गई, दूसरी आपकी मनरेगा हो गई, फसल बीमा हो गई, आवास योजना हो गई, कृषि सिंचाई हो गई, उज्ज्वला हो गया। इस तरह की कुछ मेजर मेजर पाँच छः योजनाएं हैं जिनका असर वाकई में दिखता है, जिनका असर रोजमर्रा के जीवन में, एक व्यक्ति के जीवन में हमको देखा जा सकता है। तो आपसे इंटरव्यू में वो कोई बहुत अनोखी सी योजना नहीं पूछने वाले, वो आपसे बहुत बेसिक सवाल पूछेंगे कि क्या मनरेगा गरीबी हटाने में वाकई में यूजफुल है कि नहीं है, समझ रहे हैं। और उस चीज़ का जवाब आपका एक अच्छा एक्सपीरियंस्ड जवाब होना चाहिए, वो आप तभी बना पाएंगे जब आपने ऐसे आर्टिकल्स पढ़े हैं जो कि योजना कुरुक्षेत्र में है, ठीक है। तो ये आपका तीसरा सोर्स है। चौथा सोर्स है आपका राज्यसभा टीवी के डिबेट्स, जैसे अभी बताया गया, ठीक है, विशेष हो गया, देश देशांतर हो गया, इंडियाज वर्ल्ड है, ठीक है, ये सभी आपको देखने हैं। उसके अलावा ये मैंने लिखा है कंपाइलेशन इफ पॉसिबल, अगर मार्केट से कहीं से मिल जाए कि इनकी समरी बना के किसी ने अगर मार्केट में दे रखी है तो आप वो उठा के पढ़ लीजिए, क्योंकि अब क्या है, मेंस के लिए तो तीन महीने होंगे, नब्बे सौ दिन होंगे, तो तब आप करते रहिए, रोज़ देख लिया, थोड़ा बहुत कर लिया। प्रीलिम्स के लिए क्या है कि कवर बहुत, रेंज बहुत ज़्यादा होती है, कवर काफ़ी करना है आपको, सारे ही सब्जेक्ट कवर करने हैं, ठीक है। और इसकी और रेंज क्योंकि मेंस में इतनी नहीं होती है, मेंस में थोड़ी डेप्थ वाला चीज़ें आती हैं, लेकिन इसमें फैक्ट्स बहुत पढ़ने पड़ते हैं प्रीलिम्स में, तो आपके बारे में पॉसिबल नहीं हो पाएगा कि आप रोज़ सुन सकें या सारे रोज़ का एक पौन घंटा निकाल सकें, तो कहीं से कंपाइलेशन मिल जाए तो बहुत बढ़िया है, ठीक है। कंपाइलेशन का मतलब है राज्यसभा टीवी हो गया, ऑल इंडिया रेडियो की न्यूज़ हो गई, या दूरदर्शन की न्यूज़ हो गई, ठीक है, या फिर पीआईबी के कंपाइलेशन हो गए, तो ये सब जी आप कहीं से मिल जाए, मार्केट में एक बार देखना पड़ेगा, I am not sure, लेकिन हो तो आप डन है, ये कर लीजिए। ये मोटे मोटे आपके सोर्सेज हो गए Current Affairs के प्रीलिम्स के लिए, ठीक है। लेकिन जो नेचर है पेपर का, उसमें ऐसा देखा गया है कि इनके बाद भी आपके कई सारे सवाल नहीं हिलेंगे, ठीक है, क्योंकि सीधे सीधे फैक्ट सब नहीं पूछ रही UPSC. UPSC में कितना हर साल ऑलमोस्ट आठ नौ लाख बच्चे फॉर्म भर देते हैं, तीन चार लाख बच्चे फाइनली एग्जाम देने जाते हैं, उसमें से IAS की पोस्ट कितनी होती है एक सौ अस्सी, आईपीएस की कितनी होती है डेढ़ सौ, आईएफएस की कितनी पैंतीस से चालीस। तो बच्चे कितने भर रहे हैं, सिलेक्शन कितने, वैकेंसीज कितनी कम है, कुछ तो करेंगे वो फिल्टर आउट करने के लिए। पहली चीज़ तो प्रीलिम्स केवल फिल्टरिंग का प्रोसेस है। तो एग्ज़ाम हो जाने के बाद हम ये कहते हैं कि UPSC पेपर बनाना भूल गया है, तरह तरह के चीज़ें मार्क हो रही हैं दीन, दीन दुनिया में, वो तो पूछ नहीं रहे हैं, ज़रूरी चीज़ें पूछ नहीं रहे हैं, फालतू फालतू सवाल बना रहे हैं। ऐसा आपको लगता है? UPSC के लिए prelims is just a filtering process. उसको जैसे चेक करना है आपकी पर्सनालिटी को, वो मेंस में और इंटरव्यू में चेक कर लेगा, और इवेंचुअली इंटरव्यू क्लियर करने के बाद फाइनल मेरिट लिस्ट में जो भी बच्चे जाएंगे वो अच्छे ही होंगे, तो कोई घाटा नहीं हो रहा है, मेरिट के हिसाब से ही फाइनल सिलेक्शन हो रहे हैं। लेकिन आपको अपने आपको UPSC के बदलते पैटर्न के हिसाब से अडेप्ट करना होगा, ठीक है। उसके लिए केवल इससे काम नहीं चलेगा, ठीक है। तो अब before coming to part two, पहले आते हैं पार्ट थ्री पे, समझते हैं कि ये जो टेक्निक मैं आपको बता रहा हूँ ये क्या है, ठीक है। इसको मैं क्या कह रहा हूँ, एलिमिनेशन एंड अकोमोडेशन टेक्निक। इसका क्या मतलब हुआ? ये एक टू स्टेज टेक्निक है सवाल सॉल्व करने के लिए। मैं बस आपको सिंप्लीफाई करने के लिए, बताने के लिए ऐसे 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 कह रहा हूँ। ये कोई कोई फॉर्मल या एक्सेप्टेड टेक्निक नहीं है। This is just my personal belief जो मैंने खुद सीखी है मेरे फ्रेंड से सुन सुन के, और जो मेरे आसपास जितने लोगों ने क्रैक किया है उनसे सुन सुन के, ठीक है। It's just a simple time tested type का formula which will not work always, ये भी सुन लो, ठीक है। तो ये आप ही के ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको पहले प्रैक्टिस करेंगे टेस्ट सीरीज में, उसके बाद जाके UPSC में अप्लाई करेंगे। ऐसा नहीं है कि आप सीधे प्रीलिम्स में जाके करेंगे फिर बोलेंगे योगनिक सर ने कहा था ये तो काम ही नहीं हुआ, ठीक है। It's not going to happen like that. आपको ये ट्राई करना पड़ेगा टेस्ट सीरीज के अंदर, ठीक है। टेक्निक क्या है ये समझ लेते हैं। मान लीजिए कोई सवाल दे रखा है, ठीक है, मैं लिख के बता देता हूँ यहाँ पे। उसके अंदर आपके तीन स्टेटमेंट है, statement one, statement two, statement three, A B C D. Statement one and statement two, statement one and statement three, statement one, statement two, ठीक है। ये आपका सवाल है, ओके। आपने पढ़ा और आपने ये पाया कि आपको पता है स्टेटमेंट वन आपने पढ़ा है जो कि ठीक है, ठीक है, और स्टेटमेंट टू भी आपने पढ़ा है, इसलिए यहाँ जो दे रखा है वो गलत है। मतलब आपको पता है कि स्टेटमेंट टू गलत दे रखा है, स्टेटमेंट वन ठीक दे रखा है, लेकिन स्टेटमेंट थ्री का आपको कुछ आइडिया नहीं है। ये आपने पहली बार देखा है आज पेपर में, आपको पता ही नहीं था कि ऐसी चीज़ भी अस्तित्व में है, ठीक है, आज आपने पहली बार देखी। अब जो है इसमें से हम क्या ड्रॉ कर सकते हैं, स्टेटमेंट टू क्योंकि गलत है तो ए गलत हो गया, और कौन सा गलत हुआ, डी गलत हो गया। अब बचे सी और बी।
ठीक है, तो इसमें से हम यहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं, सभी लोग यहीं कंफ्यूज हो जाते हैं काफ़ी लोग कि अब क्या सेलेक्ट करें। ठीक है, तो अब इसमें बताइए, हाथ खड़े करके बताओ कितने लोग जो हैं बी सेलेक्ट करेंगे? अच्छा, और कितने लोग सी सेलेक्ट करेंगे? और बाकी जो छोड़ देंगे सवाल। ठीक, देखो मैं जो बताना चाह रहा हूँ उसमें मैं ये नहीं कहूँगा कि जो मैं सेलेक्ट करूँगा वही ठीक होगा, I don't know क्या होगा, लेकिन इसमें मैं होता तो मैं इसमें बी सेलेक्ट करता, सी नहीं सेलेक्ट करता। ठीक है, और यही ट्रिक है, इसको मैं एक्सप्लेन करता हूँ। अगर आप सी सेलेक्ट कर रहे हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि आपने बी सेलेक्ट नहीं किया, विच मीन्स कि बी एक गलत ऑप्शन है। जब स्टेटमेंट वन ठीक है उसके बावजूद बी गलत ऑप्शन है, मतलब आपने सीधे सीधे ये कहा कि स्टेटमेंट थ्री भी गलत है। तो क्या आपके हिसाब से स्टेटमेंट थ्री गलत है? नहीं ना, आपको तो बस जानकारी नहीं है ना, आप तो जानते नहीं हो गलत है या ठीक है, है ना। तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप ये अज्यूम करें कि वो ठीक है, या आप ये अज्यूम करें वो गलत है। ठीक है, यहाँ आता है ट्रिक का स्टेप नंबर टू। पहले जितने एलिमिनेट कर सकते हो कर दो, केवल एक ही एलिमिनेट हुआ एस टू मैंने कर दिया। उसके बाद जितने बचे हैं उन सबको पॉजिटिव मान के चलना है। ठीक है, मतलब उन सबको पॉजिटिव मान के चलना है जब तक एलिमिनेट हो रहे हैं कर दो, उसके बाद जितने बचे हैं सबको पॉजिटिव मान के चलना है। बात समझ में आ गई? तो उसका मतलब क्या है कि हमने स्टेटमेंट थ्री ये टिक किया, क्योंकि इसमें मैं कहना ये चाहता हूँ कि किसी चीज़ की जानकारी ना होने का मतलब ये नहीं है कि वो गलत है, इट्स इट जस्ट मीन्स कि आपकी नॉलेज कम है, है ना। यहीं भी UPSC चेक करता है आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड। ठीक है, ये हमेशा काम नहीं करेगा, ये भी सुन लो। ये हो सकता है सात या ज़्यादा से ज़्यादा आठ बार काम करेगा दस में से, तीन बार ये गलत होगा ही होगा। ठीक है, लेकिन लेकिन अगर सात बार भी काम किया, तीन बार काम नहीं भी किया, और मान लो हमने सौ सवाल टोटल करे हैं, ठीक है, तो उसका मतलब क्या हुआ, प्लस सेवेंटी और माइनस थर्टी, प्लस सेवेंटी का मतलब वन फोर्टी, माइनस थर्टी का मतलब माइनस ट्वेंटी, टोटल स्कोर कितना है वन ट्वेंटी। प्री क्लियर होगा कि नहीं? प्री क्लियर होने के चांसेस हैं। ये कोई मैंने बहुत हाई फाई गणित नहीं लगाया, इसमें बहुत सारे फ्लॉज हैं, मैं पहले ही कह रहा हूँ। ठीक है, हो सकता है वो सात ना हो, सात से कम भी हो जाए, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ये तभी सात आठ तभी हिट करेंगे आप जब आप इस टेक्निक को खुद टेस्ट सीरीज में प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है, थोड़ा सा और एक्सप्लेन करता हूँ यही ट्रिक।
मैंने क्या कहा, पहले जितने एलिमिनेट कर सकते हो उतने एलिमिनेट करो, उसके बाद जितने बचे जो एलिमिनेट नहीं हो पा रहे उन सबको पॉजिटिव मान के चलो। तो अगर कोई सवाल है जिसमें एक भी एलिमिनेट ना कर पा रहे हो तो उसमें क्या करोगे? ऑल ऑफ द अबव। ठीक है, ये करा है किसी ने कि नहीं किया? करा है। काम करता है कि नहीं करता? करता है ना, मैक्सिमम टाइम करता है, सात बार तो करता ही है, है ना। दैट इज व्हाट, ट्राई करके देखो इसको, देखो समझने की कोशिश करो, पर्सपेक्टिव अप्रोच की बात है। सिविल सर्विसेज के अंदर जा रहे हैं, सिविल सर्वेंट बनने के लिए जा रहे हैं, क्या होगा आपके पास आए दिन रोजाना काफ़ी चैलेंजेस आएंगे। गवर्नमेंट को ऐसे अफसर चाहिए हैं जिनका पॉजिटिव माइंडसेट हो, जो नेगेटिव माइंडसेट से ना काम करे। एग्जाम में भी वही चेक करते हैं। अगर आप किसी चीज़ को गलत मान के चल रहे हैं या तो आप नेगेटिव माइंडसेट की तरफ जा रहे हैं, ठीक है, आप पॉजिटिव माइंडसेट के साथ खेलेंगे। ये एक तरीके से मैच है, कोई गारंटी नहीं है इसके अंदर, लेकिन आप खेलेंगे पॉजिटिव माइंडसेट से, उसके बाद सब छोड़ देंगे। समझ रहे हैं मेरी बात? ठीक है। सिमिलरली कई सारे सवाल होंगे जिसमें कोई स्टेटमेंट नेगेटिवली फ्रेम्ड होगा कि ये नहीं हो सकता, ये नहीं कर सकते, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है, डिपेंड करता है स्टेटमेंट क्या है, सवाल क्या है, लेकिन जब कभी इस तरह के स्टेटमेंट्स आते हैं जो नेगेटिवली अप्रोच होते हैं तो अक्सर वो गलत ही होते हैं, समझ रहे हो, क्योंकि नेगेटिव अप्रोच है ही नहीं सिविल सर्विसेज के लिए, लागू नहीं होती है वो, ठीक है। तो एग्जाम के अंदर भी वो लागू नहीं होगी ना, प्रीलिम्स में, मेंस में बिल्कुल नहीं होगी, इंटरव्यू में द मोमेंट आपने एक नेगेटिव अप्रोच पकड़ी आपके सीधे डेढ़ सौ से नंबर दे दिए जाएंगे। इंटरव्यू में तो आपको नेगेटिव होना ही नहीं है, ठीक है, समझ गए? ठीक है, तो ये क्लियर हो गया, इसमें किसी को डाउट है? ठीक है, अगेन इसको जाके प्रैक्टिस करेंगे टेस्ट सीरीज में, कम से कम बीस टेस्ट लगाएंगे, प्रैक्टिस करके देखिए। और उस टेस्ट में भी क्या करिए ना, एक टेक्निक ये अपनाइए कि मान लीजिए आपको अच्छे से अच्छे अगर आप प्रिपेयर्ड हैं, तीन चार साल से लगातार पढ़ाई करके दे रहे हैं, प्रीलिम्स भी निकल रहा है ना, उसके बावजूद बहुत मैक्सिमम जो लोग होते हैं उनको सौ में से ज़्यादा से ज़्यादा पचास पचपन सवाल आते हैं, ठीक है। बचे कितने? अराउंड फोर्टी फाइव सवाल बचे। उस फोर्टी फाइव सवाल में वो अपना गेम खेलते हैं, ठीक है, जिसका गेम ज़्यादा अच्छा होता है उसका निकलता है। आप लोग एक चीज़ ट्राई करिए, आप क्या करेंगे ना, ऐसे राउंड वन राउंड टू में जाते होंगे पेपर सॉल्व करते करते, है ना, मैक्सिमम लोग वही करते हैं। एक बार राउंड वन में वो कर दिए, ये पचास पचपन वाले राउंड वन में कर दिए, निपटा दिए, ये बचे पैंतालीस जो है ये राउंड टू के लिए छोड़ दिए हमने। इसमें से भी क्या होगा, फिर एक राउंड टू के अंदर है ना, इसको भी करते हैं, इसमें से आप करेंगे पच्चीस करेंगे, बीस छोड़ देंगे इसमें से, ठीक है।
क्योंकि आप 25 तक खींच जाएंगे, टोटल 20 छोड़ देंगे, टोटल आपका कितना हो जाएगा? 80। 80 आपने किए, 20 आपने छोड़ दिए। अब एक्सपेरिमेंट ये करना है आपको कि ये जो ट्रिक थी, है ना, ये ट्रिक 80 करो आप, एक दो ओ एम आर उठा लो, दो ओ एम आर उठा लो प्रैक्टिस करने के लिए। ओ एम आर नहीं तो एक कागज़ जिस पे भी आप टिक करते हैं वो उठा लो। उसमें पहली वाली जो आपकी ओ एम आर होगी उसमें आप ये 80 मार्क कर दो, और जो आपकी दूसरी वाली ओ एम आर है उसमें आप ये 20 के 20 मार्क करो, जस्ट फॉर एक्सपेरिमेंट। ये हम एग्जाम में नहीं करेंगे, बस अभी प्रैक्टिस कर रहे हैं उसमें। ये करो, एंड में देखो कि इस 20 में से पॉजिटिव स्कोर आ रहा है या नेगेटिव स्कोर आ रहा है। अगर आधा नंबर ही पॉजिटिव आ रहा होगा तो उसका मतलब ये हुआ कि अगर आप इसे नहीं करके आते तो आप बोनस नंबर एग्जाम में छोड़ के आ रहे हैं, है कि नहीं, है ना। तो आपका एम क्या है? आपका एम ये है, इस 20 में से कुछ पॉजिटिव हुए होंगे, कुछ नेगेटिव हुए होंगे। सपोज करो उनका नेट निकाल के पॉजिटिव हो रहा है, let's say 0.5 ही हो रहा है भले, लेकिन है तो बोनस नंबर। तो लेकिन उस 0.5 को बढ़ाने के लिए हमें क्या करना होगा? ये नेगेटिव कम करने होंगे, है ना। तो यानी जो गलत सवाल है वो कम करने होंगे। तो इसका मतलब क्या है, समझ में आ रहा है कोई सबको? कंफ्यूज तो नहीं हो रहे? ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि इस 20 में से कुछ तो थे जो छोड़ने थे, जो नेगेटिव हुए जिनकी वजह से वो कम रह गया, और कुछ थे जो करने थे, है ना। तो वो जो मैंने ट्रिक बताई उसका तीसरा स्टेज ये है कि उस ट्रिक के हिसाब से कुछ सवाल आपको डेफिनेटली छोड़ने हैं, हर सवाल नहीं करना है, 100 के 100 नहीं करने हैं। वो सवाल कौन से होंगे? वो सवाल वो होंगे जिनके बारे में आप श्योर हैं कि यार ये 80-85% मुझे लग रहा है गलत ही होगा, तो वो सवाल हम छोड़ के आएंगे, ठीक है। वो सवाल ऐसे होते हैं जो रैंडम फैक्ट एकदम UPSC पूछ लेता है, जिसका कोई ना सर पैर है, मतलब हमारी पढ़ाई में भी किसी और ने पढ़ा हो, मेरी पढ़ाई से तो कोई उसका कोई लेन देन नहीं है, उस तरह का फैक्ट जो है पूछ लेता है, तो हमें वो सवाल छोड़ के आना है। मैं दिखाऊंगा आगे किस तरह के सवाल होते हैं वो, ठीक है। हो सकता है आप में से किसी ने पढ़ा हो तो उसको करना है, उसके लिए तो फिर सीधा सीधा सवाल वो 50-55 वाली रेंज में ही आ गया, नहीं पता है तो नहीं पता है, ठीक है। समझ गए, ये क्लियर हो गया। छोड़ने बहुत कम सवाल हैं, इसीलिए टोटल मैंने कहा है कि 90 के आसपास करके आएंगे, छोड़ने नहीं है, ठीक है, खेलना है ढंग से। ये मिटा दूं, ये क्लियर हो गया, आगे बढ़े। तो इस टेक्निक का नाम है एलिमिनेशन और अकोमोडेशन। एलिमिनेशन का मतलब पहले स्टेप में आप एलिमिनेट करेंगे जितने कर सकते हैं, अकोमोडेशन का मतलब है दूसरे में जितने भी बचे उन सबको अकोमोडेट करेंगे, यानी कि वो ऑप्शन चूज करेंगे जिसमें मैक्सिमम बचे हुए स्टेटमेंट आ रहे हैं। क्लियर है सबको? क्लियर है? <coughs> ठीक, अब ये है आपका पार्ट टू। जो न्यूज़ बेस्ड क्वेश्चंस आ रहे हैं उनका मतलब क्या है, वो है जनरल अवेयरनेस से, which means not asked directly from news but based on news. ठीक है, तो ये जनरल अवेयरनेस हो जाता है। इसके अंदर एनवायरनमेंट के सवाल बन जाएंगे, सैंड माइनिंग, कोरल नीचे आएंगे, मैं बताऊंगा उस तरह के, इकोनॉमी के बन जाएंगे, आईआर के बन जाएंगे, साइंस टेक के बन जाएंगे, जैसे पीएसएलवी है। अब इसरो, पीएसएलवी, इसरो हमेशा न्यूज़ में ही रहता है। ठीक है, हमारे लिए बहुत गर्व की बात है देश के लिए, हमारा जो ये है डिपार्टमेंट, ये one of the most finest departments है पूरे वर्ल्ड में। ठीक है, स्पेस शटल्स लॉन्च करने में, लॉन्च व्हीकल्स के लिए मामले में, और कई सारी छोटी अलग कंट्रियाज जो हैं वो भी हमें हमारी सैटेलाइट, हमें सैटेलाइट्स देती हैं, हमारे लॉन्चर्स को यूज़ करती है सैटेलाइट्स को पुट करने के लिए, है ना। तो वो न्यूज़ में रहता ही रहता है। ठीक है, प्रधानमंत्री भी गए थे तो उसमें सवाल बनने की चांसेस हैं, लेकिन डायरेक्ट जरूरी नहीं है कोई सवाल उठ के आ जाएगा। They just expect कि आप पढ़ रहे हैं इसरो तो आपको थोड़ा P S L V, G S L V के बारे में पता हो। ठीक है, लेकिन वो एकदम स्टैटिक वाला भी नहीं पूछेंगे कि पी एस एल वी का मतलब क्या होता है, जी एस एल वी का। वो कुछ ऐसा पूछेंगे जो P S L V, G S L V से होगा, लेकिन होगा न्यूज़ से रिलेटेड। ठीक है, देखेंगे नीचे आएगा सवाल, ये सारे जो नीचे सवाल आएंगे सारे UPSC के ही हैं बाय the way. ठीक है, मैं कोई रैंडम टेस्ट सीरीज नहीं उठा के लाया हूँ। फिर ये सोशल सवाल आ सकते हैं कि कोई एक्ट पूछ ली या कोई पॉलिसी पूछ ली। ठीक है, जैसे ट्रिपल तलाक है, या फॉर एग्जांपल आपका कोई नई बिल आई या कोई पॉलिसी आ जाती है सरकार की, उसमें से कोई प्रोविजन उठा के पूछ लिया। ठीक है, उसके लिए पीआईबी करना जरूरी है, तो पीआईबी का कंपाइलेशन मिल जाए कहीं से मार्केट से, तो वो उठा के एक दिन बैठ के कर दिया, ग्यारह बारह महीने का, छोटा सा तो होता ही है, है ना, एक दिन से ज़्यादा टाइम नहीं देना उसको। फिर ज्योग्राफी है, ज्योग्राफी बहुत इंपॉर्टेंट ऐसे हो जाती है, जो हमें पढ़नी है साधारण ज्योग्राफी स्टैटिक वो तो बेसिक है। आपके दो एन सी ई आर टीज़ हैं ग्यारहवीं क्लास की, एक इंडिया की, एक फिजिकल है, और एक बचा हुआ जीसी ले आऊँगे जिसमें क्लाइमेट आ जाता है पूरा। ठीक है, इतना तो सब करते ही है ना। उसके अलावा ज्योग्राफी बच जाती है मैपिंग वाली, तो वो मैपिंग वाली सारी न्यूज़ से उठ के आती है। तो कभी कोई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पूछ ली, या कभी नेशनल पार्क पूछ लिया, या जैसे वो सवाल आया था कि जॉर्डन और तीन चार कंट्रीज़ और थी कि कौन सी कंट्री मेडिटेरेनियन सी को टच नहीं करती है, तो वो सवाल इसलिए बना था क्योंकि उस दौरान वहाँ पे फाइट चल रही थी आईएसआईएस की, तो वो पूरा रीजन जो था वो न्यूज़ में रहता था, है ना। रोज़ाना उस पर कुछ ना कुछ रवीश कुमार साहब कहते थे एनडीटीवी पे, तो आपका कभी अगर लगे कि वो बात कर रहे हैं इतना ज़्यादा रोज़, तो आपका धर्म ये बनता है कि आप मैप में उठा के देखें एक बार कि वो ये सारे देश है कहाँ, है ना, कौन से टच हो रहे हैं, कौन से टच नहीं हो रहे, है ना। तो उस तरीके से सवाल बन जाते हैं। कोई चीज़ न्यूज़ में हुई इंपॉर्टेंट, वहाँ सवाल बन गया। कोई समिट हुई फॉर एग्जाम्पल, है ना, ब्रिक की हुई, एससीओ की हुई, तो ज़रूरी नहीं है ये पूछने कि वो शहर कहाँ है, उस शहर के आसपास की ज्योग्राफी पूछ सकते हैं, उसके आसपास कौन सी आ, ये है पहाड़ श्रृंख वो है श्रृंखला है वो पूछ सकते हैं, कोई लेक है तो वो पूछ सकते हैं। समझ रहे हैं आप मेरी बात? तो अगर आप न्यूज़ फॉलो कर रहे हैं तो आपको उसके आसपास की ज्योग्राफी भी फॉलो करनी है, ठीक है।
और फिर कुछ जनरल क्वेश्चंस आ जाते हैं, वो देखने में लगे तो आउट ऑफ सिलेबस है, ये क्यों आ गया। जैसे एक सवाल आया था बीच में BIS का, मैं दिखाऊंगा नीचे, वो जो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड का सवाल आया था, ठीक है। तो इस तरह के सवाल भी बन जाते हैं। अब अपन जाते हैं नीचे, एक एक करके चलते हैं। सबसे पहले मैं आपको डेमो दूंगा इसका, योजना कुरुक्षेत्र का, कि योजना कुरुक्षेत्र जो है वो कैसे पढ़नी है प्रीलिम्स के लिए इस समय, मेंस के लिए बात नहीं कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। देखिए आपकी क्लास तो यहाँ चलेगी Current Affairs की, लेकिन उसका मतलब ये नहीं उसके ऊपर निर्भर होकर बैठ जाएंगे, उससे कुछ फ़ायदा नहीं होगा आपको, आपको सप्लीमेंट करना पड़ेगा साथ में इन सोर्सेज के। ये तो सभी समझ रहे हैं ना, ठीक है। तो जैसे ये योजना है, एक मेरे को इंग्लिश की मिली थी, एक मुझे हिंदी की मिली थी, मैं दोनों दिखा दूंगा आपको, ठीक है। ये योजना है, अब जैसे ये क्या है, ये आपका एडिटोरियल पेज है योजना का, ठीक है। इसको आपको पूरा पूरा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, एक बार नज़र डाल लो फटाफट फटाफट, नीचे जाओगे तो आपको कुछ चीज़ें चमकेंगी, direct benefit transfer, JAM Trinity, Bhim RuPay debit card, e sign, common service centre, digital classroom, e hospital, ये चीज़ें चमकी। अगर आप पढ़ते तो आपको दिखता ये, दिखना चाहिए ये, बोलो हाँ दिखता, ये मिस होगा तो फिर दिक्कत हो जाएगी। अब अपने आप से सवाल करो कि ये जो सारी चीज़ें हैं इसके बारे में आपको जानकारी है? ई साइन क्या है पता है आपको? हाँ, थोड़ा थोड़ा आइडिया है। तो वही होगा, अगर ई साइन पूछ लिया उन्होंने तो फिर तीन चार स्टेटमेंट आएंगे, मे भी एक हाथ का आइडिया लगा लोगे फिर फंस जाओगे। तो योजना कुरुक्षेत्र में जो चीज़ें आ रही हैं उसके बारे में अलग से पढ़ लो, विकीपीडिया सर्च करके या गूगल सर्च करके, क्योंकि ये आपको दर्शाता है सरकार की प्रायोरिटीज़, ठीक है। क्योंकि ये आती है, ये क्या कहाँ कौन इसको रिलीज करता है, PIB release करता है इसको, कौन करता है, पब्लिकेशन डिवीजन, है ना। वो पब्लिकेशन डिवीजन सरकारी है, तो वो सारी सरकार की जो योजनाएं हैं, जो उनकी प्रायोरिटी है, वो इनमें छपेंगी, ठीक है। क्योंकि सारे ऑथर वगैरह जो हैं वो वैसे ही जो काम कर रहे हैं गवर्नमेंट के साथ मिलके, है ना, तो उनको पता है क्या चल रहा है। सो ये डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र पता होना चाहिए आपको, कौन सी कौन सी स्कीम्स में दिया जा रहा है इस समय, ठीक है। जैम ट्रिनिटी सबको पता ही है, भीम रुपे डेबिट कार्ड और ये अपना नेशनल पेमेंट सिस्टम जो है, है ना, वो आपको उस वो वो चलाता है इसको, national payment corporation of India, ठीक है। कॉमन सर्विस सेंटर जो है वो क्या होते हैं, थोड़ा आइडिया होना चाहिए आपको, डिजिटल क्लासरूम, ई हॉस्पिटल, ठीक है। अब ये कुछ एक बीच का ही पन्ना उठाया है मैंने, उसमें देखो क्या क्या दे रखा है। भारत नेट दे रखा है, भारत नेट का पता है आपको ऑब्जेक्टिव क्या है, क्या है बताओ, कोई एक बताओ। ये कब तक, बाईस तक कि उन्नीस तक? तो ये देखिए, इसमें ये दे रखा है, सीधे सीधे दे रखा है, कनेक्टिंग ढाई लाख ग्राम पंचायत ऑफ इंडिया, जिसमें से करीब एक पॉइंट टू ये बता रहा है नवंबर 2018 तक 1.2 ग्राम जो लाख जो है ग्राम पंचायत जुड़ चुकी है। अब तो हो गया है, बहुत ज़्यादा हो गया अगर अब लेटेस्ट देखेंगे तो, लेकिन ये ऑब्जेक्टिव है इसका। ये ऐसी स्टेटमेंट सवाल आएंगे एग्जाम में। भारतनेट प्रोजेक्ट, उसके बारे में पूछ लिया, its mission is to this this this, आप वहाँ फंस जाओ कि यार ये ढाई लाख ही है या क्या है या कब तक है कैसे है, ठीक है। बहुत बेसिक जानकारी, कोई बहुत हाई फाई न्यूज़ नहीं है, लेकिन इसमें सवाल बनने की गुंजाइश ज़्यादा है, ठीक है। फिर ये है नेशनल नॉलेज नेटवर्क, अब ये क्या है? अब याद है कुछ समय पहले शायद 2015 में सवाल आया था स्वयं करके, स्वयं जो वो होते हैं ऑनलाइन कोर्सेज होते हैं सरकार, सीधे उठ के आया था योजना में से, और अलग से डब्बे में बड़ा बड़ा चम, चमका के दे रखा था स्वयं क्या होता है। विजन वगैरह ने इतना ढंग से कॉपी नहीं किया था उसको, क्योंकि छोटी सी स्कीम है, उनको क्या मतलब, उनको तो बड़ी बड़ी स्कीम कवर करने का ज़्यादा सीधी बात है ना कि चांसेस कम हो जाते हैं ना छोटी स्कीम के, वो अपना काम गलत नहीं कर रहे, लेकिन चांसेस कम हो जाते हैं ना छोटी स्कीम के। लेकिन यहाँ क्या है, योजना के हिसाब से वो वाकई में उनके लिए वो इंपॉर्टेंट है, उस पर सवाल बना। राष्ट्रीय गरिमा अभियान था क्या विजन में या इनसाइट में? नहीं था, इसमें था, था विजन में तो, लेकिन कितनी इंपॉर्टेंस दी गई उसको, सब आप पूरी क्लास में से अगर आपने ही पढ़ा तो क्या मतलब था, है ना। इसके अंदर तो सीधे सीधे साफ साफ दे रखा है, क्या दे रखा है देखो, नेशनल नॉलेज नेटवर्क है, वर्चुअल क्लासरूम कुछ कुछ लिखा है, एन के एन लिखा है, N D L, N P T L, पता है N P T L? N P T L वो पोर्टल है जहाँ पे ऑनलाइन कोर्सेज होते हैं सरकार के, कई सारे आई आई टीज़, आई I am, सब उनके courses, I I T, I I M और बड़े कॉलेजेस जो जुड़े हैं उनके कोर्सेज मिल जाते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। आप मैं अगर कोर्स अटेंड करना चाहें तो हम कर सकते हैं उस पर जाके, ठीक। डिजिटल लाइब्रेरी है ये, है ना। Cancer grid, brain grid, climate change grid. अब ये आपसे पूछ, अभी climate change grid, brain grid, cancer grid अगर पेपर में आ जाए तो हम थोड़ी देर के लिए डगमगा जाएंगे, यार इतना प्रोग्रेस कर लिया देश ने, ये ग्रिड बना रहे हैं क्लाइमेट चेंज पे। लास्ट जो हमने पता था तो वो तो वो बस इंटरनेशनल सोलर अलायंस बनाई थी, उसके बाद क्या बना लिया। ये सब चीज़ें हो रही हैं, ठीक है। ये सारे टर्म्स जो हैं ये इतने ईजिली मैगजीन्स में नहीं मिलते, केवल यहाँ मिलेंगे। फिर देखो ऊपर देखो, जी आई क्लाउड, मेघराज, ये नाम सुन के मुझे लग रहा है इस पर सवाल आ सकता है कि मेघराज क्या है। ये जो भी थोड़ा वियर्ड और यूनिक सा नाम होता है ना, उस पर सवाल बन जाते हैं। तो मेघराज पे पूछ सकते हैं क्या है, तो ये क्लाउड कंप्यूटिंग के लिए है, है ना। ई साइन है for example, soil health card पता है, ई नैम पता है, digi locker, e visa, e court क्या है। जैसे ई कोर्ट्स के अंदर कोर्ट में जो आपके मुकदमे चल रहे हैं उनकी ट्रैकिंग के लिए सुविधा चालू करी गई है, ठीक है।
तो keep track of case status of uh, case status going on in different courts across India. Lawyer and litigant can also avail notification service. तो ये इसमें सवाल बन सकता है, है ना। आपको कैसे पढ़ना है, आपको फटाफट फटाफट पढ़ना है योजना कुरुक्षेत्र। आपकी स्पीड ये होनी चाहिए कि अगर आप एक दिन में, आप पूरा दिन अगर इसी को दे रहे हैं पढ़ने में, तो आप पूरे दिन में कम से कम 10-11 महीने ख़त्म कर दें, एक साल की कम से कम योजना ख़त्म कर दें। ज़्यादा टाइम नहीं देना आपको, ज़्यादा से ज़्यादा आधा आधा घंटा एक मैगजीन में देना है आपको, क्योंकि क्या है सारे फिर आर्टिकल पढ़ने भी नहीं होते हैं। सारे आर्टिकल में काफ़ी सारी रिपीटेड चीज़ होती हैं। एक दो पहले तो एडिटोरियल पढ़ो, संपादकीय पढ़ना बहुत ज़रूरी है। उसमें क्या होता है, जितने आगे के 15-16 आर्टिकल्स हैं उन सब की जिस्ट और समरी एडिटोरियल में होती है। इनका एडिटोरियल ऐसा ही होता है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाते, उसी की समरी लगा देते हैं लोग, ठीक है। तो आप एक बार एडिटोरियल पढ़ लीजिए पूरा, आपको पता चल जाएगा कि पूरी मैगजीन में क्या क्या डिस्कस किया गया है। और उसके बाद जो चीज़ रिपीट हो उसको स्किप करते जाएँ, आगे अगला चैप्टर पे जाके पढ़ते जाएँ फटाफट। तो ये लेकिन मेंस के लिए ऐसे नहीं पढ़ेंगे, प्रीलिम्स के लिए लेकिन यही करेंगे, ठीक है। अब जैसे जेम जो है, मैं रिसेंटली यहाँ पे अपने पटेल नगर के जो एसडीएम हैं जतिन गोयल साहब, उनके साथ उनके ऑफिस में था। मैं जाता हूँ, हमारी बात बात होती रहती है, मैं थोड़ा एज एन इंटर्न उनके पास जाके सीखता रहता हूँ काम। तो उसमें बैठा था तो वो बात कर रहे थे जेम की, और जेम हम जब अकेडमी में थे लबासना में, तब हमें पूरा एक मॉड्यूल जेम का करवाया गया था। जेम होता है गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस। सरकारी दफ्तरों के अंदर जब कोई चीज़ प्रोक्योर करनी होती है, छोटे से छोटा अगर गमला भी रखा है ना ऑफिस के बाहर, तो गमले में पानी डाल रहे हो, नीचे से पानी बह रहा है, तो गमले के नीचे रखने की एक प्लेट होती है। अगर वो प्लेट भी ऑर्डर करनी है पूरे बिल्डिंग के लिए सपोज करिए, तो वो जेम से होगी ऑर्डर, ठीक है। पहले क्या होता था, ये घपले बहुत होते थे कि टेंडर निकला, दे दिया किसी को, पीछे से किकबैक्स मिले तो अपने किसी आदमी को, उसने जो है इन्फ्लेट करके रिसिप्ट बना दी, बचा हुआ पैसा किसी को घर में पहुंचा के आ गए, उस वजह से करप्शन बढ़ता था। तो उस पूरे प्रोसेस को करप्शन मुक्त करने के लिए अब जेम लाया गया है, जो कि डिजिटल है, government e market place. E market place है। मार्केट प्लेस क्या होता है, दो कंसेप्ट होते हैं, एक होता है आपका इनवॉइस वाला मॉडल, एक होता है मार्केट प्लेस वाला मॉडल, इन्वेंट्री मॉडल और market place model. Inventory model में ये होता है कि जो आपका डिजिटल जो नेटवर्क होता है, जो डिजिटल जहाँ पे जाके ख़रीदारी करते हैं, प्रोडक्ट्स भी उसी के होते हैं। जैसे आपने मिंट्रा और जबोंग यूज़ किया है, तो जबोंग में देखोगे जबोंग कंपनी के प्रोडक्ट्स भी मिलते हैं, मिलते हैं ना, ठीक है। तो वो आपका हो गया inventory model. Market place model क्या होता है कि जैसे अमेजॉन और फ्लिपकार्ट है, अमेजॉन फ्लिपकार्ट के प्रोडक्ट्स नहीं मिलेंगे वहाँ पर, बाकी प्रोडक्ट्स मिलेंगे, वो केवल एक मार्केट है, है ना। सिमिलरली ये एक मार्केट प्लेस है। इसकी खासियत क्या है कि छोटे से छोटे सप्लायर जो होते हैं, जो होलसेल में गवर्नमेंट को सप्लाई करना चाहते हैं, वो यहाँ पे आके ले सकते हैं, खरीदा बेच सकते हैं। और बायर कौन से होते हैं, गवर्नमेंट और जो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज होती हैं, बेसिकली सरकारी कंपनीज और सरकार, वही इसके बायर होते हैं। और एज एन ऑफिसर आपको पूरा आपके डिपार्टमेंट के नाम से अकाउंट बनाया जाएगा और आप अपना आधार आधार लिंक करके उसमें करेंगे सब कुछ, ठीक है। तो ये होता है जेम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है ये, ठीक है, क्योंकि सारा काम इस समय गवर्नमेंट का इसी से हो रहा है हर डिपार्टमेंट में। तो जेम पे सवाल बनने की उम्मीद ज़्यादा है, ठीक है।
जब डिजिटल इंडिया की देखो इस कॉमन सर्विस सेंटर के बारे में कुछ कुछ दे रखा है। फिर डिजिटल लिटरेसी है, पीएम दिशा और एनडीएलएम। दिशा जो है ये वही है डिजिटल साक्षरता, है ना, डिजिटल लिटरेसी के लिए है ये। उसका भी कुछ एक वो होगा, ऑब्जेक्टिव होगा कि कितने साल में कितने दर तक पहुंचाना है, क्या यहाँ पढ़ेंगे समझ में आएगा, ठीक है। इस तरीके से कवर करना है। Promotion of electronic manufacturing, electronic manufacturing क्यों प्रमोट करनी है हमको? चाइना से कुछ संबंध है इसका कोई बताएगा?
निर्यात को बढ़ाना मेड इन इंडिया
हाँ हाँ ठीक है,
जॉब क्रिएट करना
बहुत बढ़िया,
बिजली घाटा है तो आप निर्यात बढ़ेगा तो उसको अलग से घाटा है उसको।
ठीक। हमारे देश में इस समय सबसे बड़ा थ्रेट जो है पाकिस्तान के साथ मिलकर वो है चाइना। सॉवरेंटी के इश्यूज़ के लिए, स्ट्रेटेजिक इश्यूज़ के लिए चाइना थ्रेट है कश्मीर में, अरुणाचल में, और पूरा जो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल से कर रहा है इंडियन ओशन के अंदर, है कि नहीं थ्रेट? उसके बावजूद इंडिया का सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर क्या है? चाइना, ठीक है। हम क्या बेच रहे हैं उनको? कॉटन, कॉटन बेच रहे हैं, कॉपर बेच रहे हैं, और सबसे ज़्यादा बेच रहे हैं डायमंड्स और जेम्स, पॉलिश्ड स्टोन्स और जेम्स, ये हम बेच रहे हैं। हम ले क्या रहे हैं? हमारी ट्रेड क्या है टोटल चाइना से, किसी को पता है? 84 बिलियन डॉलर की हमारी ट्रेड है चाइना से, जिसमें से हम इंपोर्ट करते हैं 72 बिलियन डॉलर और एक्सपोर्ट करते हैं अराउंड 12 बिलियन डॉलर, ठीक है। उस 72 में से ऑलमोस्ट 16 से 17 बिलियन डॉलर तो हम इंपोर्ट कर रहे हैं केवल इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स, यानी कि मोबाइल फ़ोन्स हो गए, टीवीज़ हो गए, जितना भी, ठीक है। ये हमारे टोटल एक्सपोर्ट से ज़्यादा है केवल इलेक्ट्रॉनिक। सोच के देखिए ज़रा, है ना, क्यों ज़्यादा है? क्योंकि उनकी मैन्युफैक्चरिंग स्ट्रॉन्ग है, उनका इंडस्ट्रियल बेस स्ट्रॉन्ग है, उनके पास मैन पावर है पढ़ी लिखी, ठीक है, आर एन डी उनकी ज़्यादा हमसे अच्छी है। तो अगर हम चाइनीज़ प्रोडक्ट बैन कर देंगे तो उससे क्या होगा जानते हैं? उससे कुछ नहीं होगा, उससे केवल हमारा कैड बढ़ेगा, उससे ट्रेड डेफिसिट जो है वो हमारा बढ़ेगा और हमें नुकसान होगा। हमें अगर चाइना को कॉन्ट्राडिक्ट करना है तो हमें हमारे जो लोकल कंपनीज हैं उनकी आर एन डी स्ट्रॉन्ग करनी होगी, हमें अपने एक्सपोर्ट बढ़ाने पड़ेंगे। हमें क्या फ़ायदा होगा उसे बैन करने से? कुछ फ़ायदा नहीं होगा, हमारा ट्रेड बढ़ के गिर जाएगा, है कि नहीं? तो मैं ये क्यों बता रहा हूँ आपको, इलेक्ट्रॉनिक्स की बात हुई ना, यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, प्रमोशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग। तो ये सरकार की बहुत इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी है क्योंकि इस संबंध में लिंक्ड है कि चाइना से जब तक हम कर नहीं पाएंगे तब तक कुछ नहीं होगा। हमारे मर्चेंट्स को और हमारे एक्सपोर्टर्स को प्रोटेक्ट करने के चक्कर में चाइना से हम ट्रेड करते रहेंगे और वो फ़ायदा उठाता रहेगा मिलिट्री की मिलिट्री डोमेन में। तो ये एक बहुत ज़रूरी वो है, प्रायोरिटी है, ऐसे समझने की कोशिश करिए इसको। तो ये चीज़ ऐसे शायद नहीं दे रखी हूँ कि आपको बाकी मैगजीन में, लेकिन यहाँ दे रखी है तो मतलब ज़रूरी है। तो इसमें दे रखा होगा कि कितना हमको इंक्रीज़ करना है या क्या करना है, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक्स मेड इन इंडिया जो भी है, साइबर सिक्योरिटी, साइबर स्वच्छता केंद्र न्यूज़ में रहता है, इंपॉर्टेंट है। बॉटनेट क्लियरिंग, ये पूरा वही है एक तरीके से एंटी हैकिंग कह लीजिए, या जो जितना भी अपना डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए सरकारी वो है ये, ठीक है, ओके।